28 जुलाई 2022 यानी कि आज के दिन Google Pixel 6 से Flipkart पे फर्स्ट टाइम पे सेल पे जाने वाला है और जो इसकी प्राइसिंग है उसने मुझे सच में काफी ज्यादा शॉक किया है। दोस्तों इस मोबाइल फोन को आपको खरीदने के लिए Flipkart पे 43,999 रुपीज स्पेंड करने पड़ेंगे। मुझे जहां तक लग रहा है ये थोड़ा ओवर प्राइस्ड है। आपको बॉक्स के अंदर चार्जर भी नहीं मिल रहा है, जो कि मेरे लिए एक हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि अब तो कंपनीज ने ट्रेंड ही बना लिया है कि वो साथ में चार्जर देंगे ही नहीं, लेकिन चार्जर तो देना बनता है अगर आप 45,000 के आसपास अपने मोबाइल फोन को लॉन्च कर रहे हो। साथ में अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे काफी सारे आपको डिस्काउंट भी मिल रहे हैं Flipkart पे। जैसे अगर आप टू थाउजेंड रुपीज का इंस्टेंट डिस्काउंट चाहते हो तो आपके पास एक्सिस बैंक कार्ड का डेबिट कार्ड होना चाहिए, क्रेडिट भी चलेगा तो भी बहुत अच्छी बात है। टेन परसेंट ऑफ मिलेगा एसबीआई क्रेडिट कार्ड पे और अप टू सेवन फिफ्टी रुपीज का ऑफ भी मिल सकता है। और साथ में एसबीआई क्रेडिट कार्ड पे ईएमआई ऑप्शंस भी मिल जाती है और जिसमें आपको टर्म एंड कंडीशन तो पता ही है, देनी ही पड़ेगी। इसके साथ अगर आप google नेस्ट हब भी खरीदना चाहते हो तो आप google नेस्ट हब को four thousand nine hundred and ninety nine rupees में खरीद सकते हो। इसके लिए भी टर्म एंड कंडीशंस Flipkart की तरफ से दी जाएगी। अब बारी आती है दोस्तों इस मोबाइल फोन की स्पेसिफिकेशन के बारे में। फिर आप मुझे बताइएगा खुद कमेंट सेक्शन में कि क्या आपको लगता है कि इस प्राइस सेगमेंट में जो इसकी स्पेसिफिकेशन google ने दी है वो सही है। सबसे पहले मैं स्क्रीन के बारे में बात करूं तो यहाँ पे google ने OLED HDR 6.1 inch की फुल HD plus display लगाई है जो काफी ज्यादा ब्राइट होने वाली है। साथ में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन है वो दिया गया है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी आपको ऑप्शन इसमें देखने को मिल जाता है। एल्यूमिनियम की बॉडी है, प्लास्टिक का बैक मिलने वाला है, नैनो सिम है, सिंगल सिम होगी दोस्तों, और ई सिम भी है, हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं है इसमें। आपको एक फिजिकल सिम सिंगल डालना पड़ेगा, साथ में उसमें आप एक जो ई सिम होता है उसे एक्टिवेट करवा सकते हो। हाँ, यहाँ पे एक अच्छी बात है दोस्तों कि I P sixty seven dust और वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग मिल जाती है। अगर आप स्विमिंग कर रहे हो और पानी की जगह पे फोटो लेना चाहते हो तो वो बेस्ट चीज है। अब रही बात दोस्तों इसकी प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पे google टेंसर प्रोसेसर लगा है जो कि google की तरफ से ही प्रोसेसर आता है, फाइव नैनोमीटर पे काम करता है। साथ में एंड्रॉयड ट्वेल्व का ऑप्शन मिल जाता है। और दोस्तों आप अपडेट्स के बारे में तो ऐसे सोच लो कि आपको हर एक अपडेट मिलने ही वाला है इस मोबाइल फोन में। आपको फाइव जी के भी ऑप्शन मिल जाती है, ट्वेल्व बैंड दिए गए हैं फाइव जी के इसमें, यूएफएस थ्री पॉइंट वन की ट्रांसफर स्टोरेज भी मिल जाती है, यानी कि स्पीड भी काफी ज्यादा अच्छी होने वाली है। इंटरनल स्टोरेज के बारे में बात करूं तो सिंगल रैम वेरिएंट के साथ ये मोबाइल फोन आता है, सिक्स जीबी और वन ट्वेंटी एट जीबी के रैम वेरिएंट के साथ। रेयर में ड्यूल कैमरा सेटअप दिया गया है, ट्वेल्व पॉइंट टू मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और ट्वेल्व मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है। वाइड और अल्ट्रा वाइड दोनों कैमरास काफी ज्यादा अच्छे हैं google के।
और यहाँ पे ड्यूल एलईडी फ्लैश का भी प्रयोग किया गया है। 4K तक की वीडियो को आप रिकॉर्ड कर सकते हो। सिंगल सेल्फी कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का कैमरा आपको इसमें मिल जाता है। 3.5 mm जैक नहीं होने वाला है। यस, लाउड स्पीकर तो होगा ही होगा दोस्तों, स्टीरियो स्पीकर्स का यूज किया है। ब्लूटूथ 5.2 का वर्जन इसमें मिल जाता है, एनएफसी, जीपीएस, हर एक चीज आपको इसमें मिलने वाली है। Fingerprint sensor, under display fingerprint sensor मिलने वाला है, जो कि एक ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट सेंसर है। ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट सेंसर उस तरह के फिंगरप्रिंट सेंसर होते हैं जिससे कि अगर आपके हाथ गीले भी हों, ऑयली हो या फिर स्वेटिंग हुई हो हाथ में, तब भी वो इजीली मोबाइल फोन को अनलॉक कर सकते हैं। Accelerometer, gyro, proximity, compass, barometer जैसे सारे सेंसर इसमें लगाए गए हैं। अगर दोस्तों बैटरी के बारे में बात करूं ना, यहाँ पे 4110 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी दी गई है google के द्वारा और ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। 18 वॉट तक फास्ट चार्जिंग आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। खैर चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा। जो इसकी स्पेसिफिकेशन है ना दोस्तों, वो मुझे कहीं ना कहीं ऐसी लग रही है कि 35,000 तक आना चाहिए था। 60 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट मिलने वाली है। इस प्राइस सेगमेंट में आपको 144 हर्ट्ज तक की रिफ्रेश रेट वाले फोन भी मिल जाते हैं। बहुत सारे मोबाइल फोन हैं। मुझे लगा था कि ये मोबाइल फोन नथिंग फोन 1 के साथ कंपटीशन में उतारा जाएगा। खैर अब ये तो आप लोगों पे डिपेंड करता है कि आप इस मोबाइल फोन को परचेज करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा परचेजिंग का। और अब मैं ट्विटर पे भी आ गया हूं, आप मुझे ट्विटर पे भी फॉलो करना ना भूलें। ट्विटर हैंडल भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Instagram, Facebook पे भी आप फॉलो कर सकते हो। इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें tech bakshi यूट्यूब चैनल को। मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।